और विश्वसनी और कल्पनी और रहश्य को जानने तो बात है दिसंबर 1989 की एक रात पाली जोतपुर हाईवे पर पाली से 20 किलोमेटर की दुरी पर एक गाउं है चोटिला वहां के ठाकुर जोक सहीं जी के पुद्र सिरी ओम सहीराठोर जिने हम ओम बना के नाम से जानते हैं अपनी बुलेट से अपने ससुराल बगडी सांडे राउ से अपने गाउं चोटिला आ रहे थे और इसी इस्तान पर इस पेड़ से टकराने से आपका एक्सिडेंट हो गया था और आपकी मोके पर ही मृत्य हो गई थी यह वही पेड़ है जिससे ओम बना का बुलेट का एक्सिडेंट हुआ था और यह अब एक पुजिनी स्तान बन चुका है लोगों के आस्ता इससे जुड़ी हुई है तो यहां की इत्यास की बात करें तो श्री ओम सिंग डाठोर जिने हम ओम बना के नाम सी जानते हैं यह उनका पवित्रिस्तान है बता जाता है कि वे अपने सस्कुराल से अपने घर चोटिला आ रहे थे तो रास्ते में उनका इसी जगा पर एक्सिडेंट हो गया था एक्सिडेंट के बाद में जब सुबर पुलिस वाले उनकी गारी को लेकर थाने गए तो गारी ऑटमेटिक स्टार्ट होकर यहां पर दूसरे दिन आकर मिली उनको ऐसा उनका दो तिन बार होआ उसके बाद में उस गारी को यहीं पर आकर इस्ताफित कर दिया गया कई बार बुलेट के यहां लोटने के बाद थाने में बुलेट को चेंच से बांद के रखा गया उसका पेट्रो निकाला गया फिर भी अगले दिन बुलेट दुरगटना वाले इस्तान पर आकी मिलने लगी आखिर बुलेट में कोई देविय शक्ती को मान कर लोगों द्वारा उसे यहां परिस्तापित कर दिया गया बाद भी यहां एक चबुत्रा बना कर पुजा की जाने लगी जो आज कई लोगों के लिए आस्ता का केंद्र बन चुकी है तो यह थी ओम बना धाम की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिक कर जरूर बताएं मिलते हैं फिर किसी अन्य वीडियो में अविस्वस्नी अकल पनी और रहस्मी कहानी के साथ तब तक के लिए जय माता दी